अखंड मंडला कारं व्याप्तं एन चराचरं तत्पदं दर्शितं एन तस्मै श्री गुरवे नमाहा जनाह स्वैही ब्रम्हनह स्वरूपम अवगतमस्ती इती बहुवारं भावयंति कापि पिपीलिका कदाचित शर्करा पर्वतं गतवती आसीत तत्र एकेन शर्करा कनेन एव तस्याह उदरं पूर्णं अभवत सा अपरम एकम कणम मुखे स्थापईत्वा अनंतरम आगत्य एतं पर्वतमेव नयामी इती भावयंती स्वनीडं प्रती प्रस्थितवती सामान्याह अपि एवमेव भावयंती ब्रम्ह वांमनाती तम इती ते न जानंती मनुष्याह कियान वृद्धाह भवती चेदपी भगवतह विशये किम्वा ज्ञातुम शक्नुयात शुकदेवादयह अपि समग्रतया भगवतह विशये न ज्ञातवंतह आसन। प्रायशह ते अश्टवा दशवा शर्कराकनान नेतुम शक्ताह ब्रहत्पिपीलिकाह इव आसन। वेदेशु पुरानेशुच ब्रम्हनह स्वरूपम वर्नितमस्ति किल तत कीद्रशम इत्युक्ते कष्चन समुद्रम द्रिष्ट्वा आगतवानस्ती इति भावया। तम कोपी किम्भोह समुद्रह कथमस्ति इति प्रिच्चति चेत सह स्वस्य मुखं ब्रहत उद्घाट्य वदति। अहो कीद्रिषम अध्भुतम द्रिष्यम कीद्रिषाह भयंकराह उल्लोल कलोलाह तस्मिन इति। ब्रम्हनह विशयह अपी तथा एव वेदे उक्तमस्ति ब्रम्ह आनंदस्वरूपम सचिदानंदम। शुकदेवादयह अस्यब्रम्ह सागरस्यतीरे स्थित्वा केवलं तस्यदर्षनं पर्षनं चक्रितवंतह आसन। अमुँँ सागरं येते नैव अवतियर्नाह इति कतिपये वदंती। ये अमुँँसागरं अवतरंती तैही प्रत्यागंतुम् नैवशक्यते। समाधव ब्रम्ह ज्ञानं लभ्यते, ब्रम्ह दर्शनं लभ्यते, तस्याम अवस्थायाम विचारह सम्पूर्णतया स्थगितह भवती, मनुष्याह मूकह भवती, ब्रम्हनह स्वरूपं वर्ण इतुम् तस्मिन शक्तिहिन भवती लवण पुथलिका कदाचित समुद्रस्य गभीरतां गवेशितुम् गतवती, सर्वे हसंतस्चंती तस्य गभीरता कियती इती अन्यभ्यासूचनियम इती सा संकल्पं कृतवती आसीत। किन्तु तथा कर्तुम् तया नईव शक्तं। समुद्रे अवतरन समनंतरमेव सा तत्र विलीना अभवत। समुद्रस्य गभीरता कियती इती सूचयितुम् कथम् तया शक्यते। कष्चन भक्तह ब्रह्मा ज्ञानं प्राप्तवतः मुखात् वचनं निव निस्सरति वाः। श्री रामकृष्नह येन ब्रह्मा ज्ञानं प्राप्तः भवती सह ब्रह्मानह विशय किमपिन वदती यावत पर्यंतं भगवत दर्शनं न लब्धं भवती, केवलं तावत पर्यंतं भगवत विशये विचारह वचनंच भवती तप्यमानं नवनीतं यावत पर्यंतं गृतं न भवती, तावत पर्यंतं तत कलकला इति शब्दं कुर्वत भवती यदा तत संपूर्णतया तप्त्वा गृतम भवती तदा तस्मात कोपि शब्दहा न निस्सरती किन्टु तस्मिन यदी अतप्त पूरिका पतती तरही तत पुनहा कलकला इति शब्दम कर्थुम आरभते पूरिकायाह पाकसमनंतरम एव पुनहा सहा शब्दहा स्थगितह भवती तथा एव यह प्रह्मध्णानं प्राप्तवान भवती सहा प्रह्मधनnhः विशयं मौनं अवलंबते चेदपी यदी कोपी ब्रह्मग्नानार्थं तम उपसर्पति तरही तम तस्य विशये बोधैतुम् वदति